अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूँ रेशमा। मैं वेलकम करती हूँ आपका tammos kitchen में। फ्रेंड्स, आज हम डर्टी ऑयल को क्लीन करेंगे। जैसे कि हम कोई चीज़ फ्राई करते हैं और तेल बच जाता है तो वो हम रीयूज़ में कैसे लाएँ, इसलिए हम ये टिप्स और ट्रिक्स बता रहे हैं। फ्रेंड्स, ज़रूर ट्राई करिए। अगर पसंद आए तो लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल tammos kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो चलिए देख लेते हैं हमने इसे कैसे क्लीन किया है। तो देखिए, एक बाउल है मेरे पास डर्टी ऑयल। हमने ये ऑयल को पहले दो बार यूज़ करे थे फ्रेंड्स, और ये ज़्यादा ही अभी डर्टी लग रहा है, यानी कि इसमें बहुत सारा अंदर फ्राई किया हुआ टुकड़े पड़े हैं और थोड़ा सा डार्क भी तेल हो गया है। इसे अब हम क्लीन करेंगे और इसे क्लीन करने के लिए हमें कोई महंगी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। एक बाउल पानी लेना है और इसमें हम डालेंगे one and half tablespoon अरारोट का आटा, यानी कॉर्नफ्लावर डाल दीजिए, चाहे अरारोट का आटा डाल दीजिएगा। खाली दूधिया पानी करना है, यानी दूध के जैसा हमें इसका पानी बना लेना है। ये देखिए, हमने इसमें one and half tablespoon डाल दिए हैं अरारोट पाउडर डाल दिए हैं फ्रेंड्स। अच्छे तरीके से घोल कर हमने साइड में रख दिए हैं। अब एक कढ़ाई लिए हैं और इसमें हमने सारा ये जो हमारा तेल है यूज़ किया हुआ उसे हमने डाल दिए हैं। अब इसमें हम डाल देंगे तुरंत ही ये दूधिया पानी, यानी कि अरारोट वाला हमने पानी मिक्स कर कर रखे हैं, उसी को हमने इसमें डाल दिए हैं। अब धीमी आंच पे इसे हमें पकाना होगा फ्रेंड्स, और चम्मच चलाते रहना है। एकदम से धीमी आंच रखिएगा और इसे आप चम्मच चलाते हुए थोड़ी देर पका लीजिए, यानी आठ से दस मिनट पका लेना है धीमी आंच पे। हम अरारोट को जैसे जैसे पकाएंगे ना फ्रेंड्स, वैसे वैसे ही हमारा ये डर्टी ऑयल में का कचरा जो भी गंदगी है सारी अरारोट एब्जॉर्ब कर लेगा, यानी अरारोट में सब मिक्स हो जाएगा और हमारा तेल एकदम से क्लीन हो जाएगा फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं। आपको सिर्फ एक बात का ध्यान रखना है, इसे आप लो फ्लेम पे पकाएंगे और चम्मच चलाते रहेंगे। सिर्फ आठ से दस मिनट का वक्त लगेगा फ्रेंड्स, और ये जो हमारा तेल है ना एकदम से क्लीन हो जाएगा फ्रेंड्स। आप देख सकते हो हमारा ये जो अरारोट है अब जमने लगा है, यानी कि इकट्ठा हो रहा है फ्रेंड्स। हमने पानी डाले थे तो पूरा फैला हुआ था, अब ये इकट्ठा हो गया है और तेल भी माशाल्लाह देखिए कितना क्लीन हो गया है। जो इसमें कालापन था वो भी हट गया है फ्रेंड्स। अब इसे हम नीचे उतार कर थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देंगे और फिर इसे हम छान लेंगे। आप चाहे तो जो डबल छाननी होती है ना फ्रेंड्स, डबल जाली वाली, उससे आप इसे क्लीन करिए। मेरे पास ये देखिए ये मोटी जाली वाली है, इसलिए मैं इसे डबल छान लूँगी। अब देखिए इस तरह से ये चम्मच से लेना है, बस जैसे हम घी छानते हैं ना फ्रेंड्स, बस उसी तरह से इसे छान लेना है। बस ये सिंगल जाली है इसीलिए मैं इसे डबल छानूंगी। अगर डबल जाली वाली छाननी होगी तो एक ही बार छान लीजिएगा। और माशाल्लाह नीचे तेल देखिए कितना क्लीन हो गया है। आपने पहले भी तेल देखा था कितना डर्टी और डार्क था। और देखिए हमने सारा तेल छान लिए हैं फ्रेंड्स। वापस एक बार मैं छोटी छाननी से छान लेती हूँ ताकि ये अच्छे से क्लीन हो जाए। अगर आपका भी तेल कभी बच जाता है तो इस ट्रिक से आप क्लीन करिएगा, इसे ज़रूर ट्राई करिए फ्रेंड्स। इंशाल्लाह कल फिर मैं मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिए, सेफ रहिए। अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching.